कि इस वीडियो में मैं इनके यूज की बात मैं कर रहा हूं प्रिपोजिशन सिंपल प्रिपोजिशन के यूज की दिशा में हम लोग हैं अभी और इनका यूज थोड़ा कुछ ज्यादा ही ब्यापक होता है तो उसके लिए कुछ पढ़िशितियां मैं आपके सामने रखा हू जैसे में के सेंस में तो इनका यूज होता है आप सब लोग बहतर जानते हैं पहले से फिर अवस्था बताने के लिए हाँ अवस्था परिबरतन के लिए अवस्था परिबरतन के लिए इन्टू का यूज होता है लेकिन अवस्था परिबरतन के लिए और यहां देखे माध किसी बस्तु से सम्मंध के लिए इन सब के लिए मुखी रूप से inka use होता है तो मैं शुरुवात करता हूँ इस सब को example से clear करने का जैसे मे के अर्थ में इनका बहुत सारा use होता है इसकी शुरुवात मैं कर रहा हूँ जैसे बरास्थान बताने के लिए जैसे we live in India, हम लोग भारत में रहते हैं, we live in चंपारण, हम लोग चंपारण में रहते हैं, we live in इस चंपारण, हम लोग इस चंपारण में रहते हैं, we live in बिहार, हम लोग बिहार में रहते हैं, इन सब के लिए इन लगाएंगे, जैसे छोटे शहर, गाओं, तोला, मुहला की बात होगी तब फिर वहाँ पर हम लोग इस इन के जगह पर एक का यूज गरेंगे यहां पर दब इन का यूज नहीं करेंगे लेकिन चोटे गाउँ छोटे शहर या बड़ा गाउँ तोला मुहला चोटा सहर इस सबके के सेंस में कुछ और ले जैसे कि अगर हम कहते हैं कि गर्मी में गर्मी पड़ती है या भारत में गर्मी पड़ती है जारे में ठंड जैसे जैसे it is cold in wind जारे में ठंड पड़ती है तो यहां भी में के सेंस में इनका यूज हुआ इसके अलावा अगर समय की बात मैं करूँ तो समय के बात के लिए हम लोग अगर मौर्निंग समय दिन का जो खंड है जैसे morning, evening, afternoon यह सब के लिए भी इन लगाते हैं जैसे we rise in the morning हम लोग सुबह में जगते हैं यहां भी इनका यूज हम लोग make a sense में कर रहे हैं इसके अलावा अवस्था बता अवस्था बताने में थोड़ा देख लें अगर गतिक ये वस्था है जैसे बच्चे खेलने में लगे हैं लोग काम पे लगे हैं आप लोग कहीं सरक से जाते रहते हैं तो वहां लिखा रहता है कि go slowly, go slow, men are at work, children are at play, वहां गतिक ये वस्था है तो वहां एट लगाएंगे लेकिन इस्थी रवता या खास्तोर पर ये समझें कि मांसी का वस्था है त या वह कर्ज में है, he is in depth, या वह जल्दवाजी में है, वह जल्दवाजी में है, he is in hurry, या वह संदेह में है, तो यहां पर वह डाउट में है, या वह प्यार में पड़ा है, यहां पर भी हम लोग इन लगा रहे हैं तो ये जो मांसी का वस्था है और या इस्थी रवस्थ तो इन सब के लिए हम लोग इनका यूज करते हैं फिर इसके बाद आता है में से अगर निकलते हैं आवस्था से निकलते हैं के भीत जैसे हम कहते हैं कि साल में 12 महीने होते हैं वब्ता हमें इनका यूज करते हैं ऊसमें के लिए भी हम लोग आपोशाख के लिए पोशाख के लिए देखzh Nag अगर हम कहते हैं कि वह ध्?! कंदी कुर्टा में है, वा सारी में है, वा कुर्टा पैजामा में है, या वा शिल्क में है, वा cotton में है या वा रेड में है जैसे कभी उपर से नीचे तक हमारी Мादेह ने मैच करती है कि लाल रंका सब कुछ होना चाहिए नेल पॉलिस तक मैच कड़ा लेती है चपल तक तो वहां भी सीजिन डेट ऐसा लिख सकते हैं सीजिन ब्लू सीजिन ग्रीन तो यह जैसे ही इज इन धोती कुर्टा वह धोती कुर्टा है सीजिन सारी सीजिन सिल्क सीजिन कॉटन समझ रहे हैं आप सब लोग तो यहां पोशाक के सेंस में इनका प्रयोग बड़े पैमाने पर होता है फिर इसके बाद यहां पर है पोशाक के बाद के द्वारा के सेंस में के द्वारा के सेंस में आप देखिए, अगर हम लिखते हैं, मैं कलम से लिखता हूँ, तो वहाँ पर वित लगाएंगे, लेकिन अगर हम लिखते हैं, कि मैं स्याही से लिखता हूँ, तो यहाँ पर हम लोग इन, चुकि स्याही का संपर्क हाथ का नहीं है, स्याही मैं खोद लिखाता है, अक्षर, इ तो इस तरफ ध्यान हो जाएगा और सीधे पेंसिल ए नहीं लगाएंगे पेंसिल के पहले सीधे पेंसिल बोलेंगे तो उसका सेंस आ जाएगा कि लकडी के अंदर जो ग्रेफाइट का काले रंका वो पतलासा जो छर नुमा गया हुआ है तो उसके तरफ इसारा कर रहा है जो पेंसिल के तरफ हो गया तब वहाँ वीत का प्रेउग हम लोग करेंगे चुकि उसका साथ हात का तो रहता ही रहता है चलिए अब के द्वारा के लिए हो गया पेशा बताने जैसे वह पोस्ट अफिस में है रेल बे में है या आर्मी में है जैसे he is in army, he is in the army, वो आर्मी में है, यहां पर भी हम लोग इनका क्रेव करेंगे, तो यहां पेशा बताने हो गया, के दोरान, जैसे हम कहते हैं कि 2005 के दोरान काफी ज़्यादा सरके बनी थी हमारे बिहार में सब हुआ था, तो बिहार कुछ प प्रोग्रेस इन 2005 देखिए बिहार कुछ विकास किया 2005 के दौरान तो यहां के दौरान के सेंस में भी हम लोग इनका यूज किये हैं के दौरान के दौरान के से भी हम लोग इनका यूज कर रही है अब देखिए हम लोग उने इतना सारह यूज किया है इनका अब के दौरान हो गया दिशा बताने यह तो जानते हैं आप लोग the sun rises in the east and sits in the west सुरज पूरा में उबता है पसी में डूहता है यहां दिशा बताने के लिए भी हम लोग इनका उज़ करता है एक सी जौर जमो कासमीर भारत के उतर में है यहां में इन लगाएंगे लेकिन चाइना भारत के उतर में यहां इन नहीं लगाएंगे, चुकि चाइना भारत के अंदर नहीं यहां टू लगाएंगे, यह याद रखना बहुत जिरूरी है, प्री पोजिशन के लिए, अब जिसा बताने होगे, समय बताने के लिए, टाइम बताने के लिए कुछ और हम लोग एक्जाम पले, जैसे नि पर वहाँ पहुचेगा, वह समय पर वहाँ पहुचेगा, तो नियत समय के लिए हम लोग इनका यूज कर रहे हैं, नियत समय बताने के लिए, अब है, की माध्यम के लिए, माध्यम बताने के लिए, तो माध्यम जैसे I, can, speak in English, मैं अंग्रेजी में बोल सकता हूं, तो यहां पर हम लोग यहां भी इनका यूस करेंगे, यह माध्यम बता जा रहा है, इसके अलाबा किसी बस्तु से सम्मंध बताने के लिए, किसी बस्तु से सम्मंध है, concerning, जिसको concerning करते हैं, जैसे अगर हम कहते हैं, बिहार, बिहार से जादा तो यह बिहारे लिए, बिहार इस रिच, किस चीज में रिच है, इन फूड ग्रें, फूड ग्रें, खाध्यान में बिहार सम्मंध है, तो यह मुख यूज इनका है, बाकी इतनी पोजिशन का यूज अगले वीडियो में, thank you.